नमस्ते बहिया फैनों आप सभी घर में है ना बाहर तो नहीं जा रहे ना आप सब को ही पता है कि अब कोरोना एक महामारी का रूप ले चुका है और आप सब को घर में ही रहना है गर में रहेंगे स्वस्त रहेंगे और उसके लिए आपको बार बार हाथ भी दोना है और विटामिन सी से भरपूर चीजें जैसे संत्रा आदी खूब खाना है और थोड़ी थोड़ी पढ़ाई भी करनी है करनी है ना तो हमने पहली वीडियो में पहली वीडियो हमने जब बे इसमें हम तुलसिदास जी के विशय में आपको थोड़ा सा समझाएंगे ठीक है उसके कुछ दोहें भी हम आपको अर्थ सही बताएंगे सबसे पहले रामचरित मानस की रचना किसने की यह है विश्विक का सर्वोच सर्व स्रेष्ट ग्रंत है रामचरित मानस यह तुलसिदास जी द्वारा लिखा गया है तुलसिदास जी कर्जन 1554 बांदा जिले के ग्राम राजापूर में हुआ था इन्होंने वह सारी रचनाय लिखी जिन में से एक दो के नाम में यहाँ पर लिख रही हूं बता रही हूं जान की मंगल विनय पत्री का ठीक है अब इनके कुछ शब्दार्थ भी हैं जो कुछ कठी शब्द थे मैंने उनके अर्थ लिखे हैं जिसे विपत्ती विपत्ती मा अच्छे कार्या है सचीव सचीव होते हैं मंत्री राजा के मंत्री होते हैं पावस पावस माने बरसात दादूर दादूर माने मेंड़क अब हम इनकी कुछ दोहे पढ़ेंगे और उनका अर्थ में आपको बता हुए तुलसी साथी विपत्ति के विद्या विनय विवेक सा साहस सुकृति सू सत्यवरत राम भरो से एक इस दोही में तुलसीताज जी ने कहा है कि हमारी विपत्ति के साथी यानि के मुसीबत के साथी कौन है विद्या जो हम पढ़ते हैं विनय और विवेक विवेक यानि के बुद्धी और विनय माने शील्टा साहस सूकृति सूकृति माने सुन्दर रचनाएं और सत्यवरत बाकी सब चीज थो हमारी मुसीबत के समय नहीं आती काम लेकिन ये सारे विन हमारे मुसीबत के समय काम आते हैं कौन-कौन से विद्या, विने, विवेक, साहस, सत्य बोलना आदि सचिव, वैद, गुरु तीनी जो प्रिये बोलाई वहास, राज धरंतन तीनी कर हो ही बेगई नमस तुल सिदाजी कहते हैं सचिव, सचिव माने क्या बताया ऐसा, मंत्री वैद, वैद कौन होते हैं, डॉक्टर, गुरु जो हमें ज्यान देते हैं सचिव, गुरु और वैद, अगर ये तीनों प्रिये बोल रहे हैं तो इसका मतलब कुछ गंबीर समस्या है, क्योंकि ये तीनों कभी प्रिये नहीं बोल सकते ठीक है, जैसे अगर मंत्री प्रिये बोल रहा है, यानि के राज्ये में राज का नास, राज्ये का नास होने वाला है या राज्ये में कुछ उसी बताने वाली है, और वैद जूट बोल रहे हैं, तो आपको कोई पयांकर बिमारी है और गुरु धर्म की बाते बताते हैं, यानि के धर्म से संबंदिद, तो ये तीनों का काम है कड़वा बोलना, क्योंकि कड़वा सच्चाई जो है, वो कड़वी होती है तो अगर ये तुम से कुछ सच्चाई चुपा रहे हैं, तो इसका मतलब कुछ गड़वर है तुलसी पावस के समय, धरी कोकिलन मोन, अब तो उतादूर बोली है, हमें पूछी है कौन? तुलसी दाची कहते हैं कि पावस पावस माने बरसाथ, पावस के समय बरसाथ के समय कौन बोलते हैं? मेंडग, और मेंडग क्या? चाटु कारिता और कोयल कब बोलती है? मसंत रितु में तो अगर कोयल कह रही है कि अब तो बरसाथ है, अब तो चाटु कारिताओ की ही चलेगी यानि के मेंडग बोलेंगे हमें कौन पूछ रहा है? सज्जन मनुछ्य को कौन पूछ रहा है? हमारे कितने रितु होती हैं? छे तीन मुक्षे हैं, checks यह विसे रितु होती है, कौन-कौन सी जरमी, Бरसाथ, सर्धी, बसंत रितू, हेमंत रितू, शिशिर रितू तो बरसाथ के समय कौन बोलता है यानि के मीठा मीठा अच्छी बाते कौन बताता है कोया अब हम इससे संबंदित थोड़े से मैंने छोटे-छोटे से प्रेशन लिखे हैं यह आप अपनी कोपी में भी लिख लिजेगा शब्दार्थ भी और प्रेशन भी इसे निम्न कवियो की दो-दो रचनाई लिखो कबीरजाज जी हमने पिछली वीडियो में पढ़ाता ना कबीरजाज जी कौन सी साखी सबद रहीम दाज जी की पंचा ध्याई रहीम दोहा वली तुलसिदाज जी की विनय पत्रिका और जान की मंगल ठीक है इन को आप अपनी कोपी में लिखें दोने क्से प्रियावाची भी बताएंगे सबसे पहले प्रियावाची हो तो क्या है अब सैकिन लिखे आ रही है एक ही शवत के और लेजुद अर्थ नहीं शब्द तो वह प्रियावाची कहलाते हैं जैसे धर्ती धर्ती है जिस पर और इसको क्या बोलते हैं हम जमीन भूमी वसूधा भू यह सब प्रियावाची हो गए धर्ती के ऐसे आकाश आकाश को हम क्या बोलते हैं आस्मान नब गगन है ना बोलते हैं तो यह प् कुछ तुम्हें परियावाची दूंगी बहुत मुश्किल नहीं लेकिन उनको आपको अपने आप करना है जैसे सबसे पहले हम प्रत्वी का ही लिख देते हैं प्रत्वी के आप कि तीन तीन परियावाची लिखेंगे ठीक है ऐसे ही आकाश नेत्र को क्या बूलते है नयन आख चक्षू द्रुग ऐसे ही सांप सांप को क्या बूलते हैं सांप के अंदर क्या होता है विश होता है ना विश्धर बुजंग सर्प यह सांप के प्रियावाची है और पानी पानी को क्या के बूलते हैं क्या बूलते हैं जल नीर तोए वारी यह सब प्रियावाची है पानी के ठीक है अब आपको यह होमवर्ट में करना है आपको इसको होमवर्ट यह आपको सारा नए पेज से अच्छीजी सुन्दर राइटिंग में सुन्दर लेक में लिखना है फिर प्रशनुतर यह चोटे वाले प्रशनुतर भी लिखने हैं और उसके बाद आपको एक अलग पेज पर प्रियावाची लिखने हैं और यह सब शब्दार्ज प्रेशनुतर लिखो यह जाज करों और दूसरा प्रियावाची लिखने हैं को आगे समझ में सब को ठीक है सब कर लेंगे ना ठीक है तन्या बाद